तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सिंपल सी इंस्टेंटली बन जाने वाले पिकल की रेसिपी लेकर आई हूं जो की बहुत ही डिलिशियस है और आपके खाने का स्वाद दुगुना कर देगा और वह है सिर्के वाले प्याज और सिर्के वाली कैरेट्स आप चाहे तो इसी रेसिपी को आप रेडिश और कुकुमर के साथ भी बना सकते हैं इसे आप खाने के साथ ऐसा सालड तो सब कर ही सकते हैं मगर साथ ही साथ इसे या फ्रेंकी रोल सैंडविचिस में डाल के बनाएंगे तो उनका स्वाद बहुत ही बढ़ जाएगा तो आए देखते हैं इसे बनाने की रेसिपी क्या है और उसमें हमने क्या-क्या इंग्रेडियंट्स यूज किया है अब सबसे पहले एक पतीले में हम एक ग्लास पानी डाल देंगे और उसे गरम करने के लिए रख देंगे हम और इसमें डाल देंगे हम एक बेलीफ हाफ करके और बहुत ही अच्छा आएगा इनका अच्छे से पानी में और इसमें साथ में नमक डाल देंगे हम एक चमच अब पानी देखिए हमारा बॉयल होने लग गया है इसको बिल्कुल सिंप पे बॉयल करना है ताकि जो हमने इसमें खड़े मसाले डाले हैं उनका फ्लेवर इसमें बन कर देंगे और इसे रूम टेंपरेचर पे आने देंगे इस पिकल को बनाने के लिए हमने लिए है कैरेट्स दो जिसे मैंने लंबे जूलियंस में कट कर लिया है और साथ में हमने लिए हैं जिसको मैंने सेमी सरकल्स में कट कर लिया है अब इसे एक ग्लास चार में हम भर कर लेंगे अनियन को और इसी तरह दूसरे जार में हम कैरेट्स भी अच्छे से फिल कर लेंगे जो हमने वाटर एंड विनेगर और मसालों का मिक्स्चर बनाया था अब इसे हम इन बॉटल्स में भर देंगे इन अच्छे से उपर तक पूरा फिल कर देंगे देखिए इस तरह से हमने बॉटल्स को पूरा भर दिया है अब लिट बन करकर हम इसे अच्छे से एक बारी शेक कर लेंगे और हमारा जो पिकल है वो बन कर तैयार हो चुका है सिंपल सा इसको एक दिन के लिए हम रखेंगे न इसली आपका स्टोर हो जाएगा अब मैं आपके साथ एक बहुत सिंपल बट यूसफुल रेसिपी शेयर कर रही हूं और इस पिकल ग्रीन चिली अपनी ज्यादातर रेसिपी में मैं इसे ही यूज करती हूं इसे बनाने के लिए हमें चाहिए ग्रीन चिली सॉल्ट एंड व अब इसमें हम सॉल्ट डालेंगे दो चमच लास्ली इसमें हाफ कप विनगर आड़ कर देंगे हम जार काप डखन बन कर देंगे और इसको एक बार अच्छे से हम शेक कर लेंगे हमारा पिकल्ड ग्रीन चिली तैयार हो चुका है अगर आप इसे रेफ्रिजरेटर में रखेंगे तो इसली यह जो ग्रीन चिली है एक में इने तक प्रिजर्व हो जाएंगी बस आप रोज इसे अच्छे से एक बारी शेक कर दीजिएगा इस तरह से दो दिन के बाद हमारी ग्रीन चिली इस तरह की हो जाएंगी आप इसे जैसे चाहें यूज करें आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे जादा से जादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिस के साथ और ज